तो अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि C नाम के जातक एवं H नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, C नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा चंचल होता है। इस नाम के जातक कभी-कभी छोटी-मोटी बातों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं। इस नाम के लोगों को अपने जीवन में खतरों के साथ खेलना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। लेकिन यदि डी नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा संवेदनशील एवं गंभीर होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा शांत होते हैं। मित्रों, इस नाम के लोगों को इनके परिष्कृत एवं सहानुभूतिपूर्ण स्वभाव के कारण दूसरे लोगों के द्वारा बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा सच्चे होते हैं। इस नाम के लोगों से कभी भी पाखंड करना या पाखंड का समर्थन करना नहीं हो पाता है। लेकिन यदि C नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। मित्रों, इस नाम के लोगों को किसी भी काम को करने के लिए मजबूर करना नामुमकिन होता है, क्योंकि इस नाम के जातक यदि अपने मन में कुछ भी ठान लेते हैं, कुछ भी विचार कर लेते हैं, तो इनके विचार से इनको हिलाना एकदम असंभव हो जाता है। मित्रों, इस नाम के लोगों का मन बहुत ज़्यादा चंचल होता है एवं इस कारण से इस नाम के जातक अपने विचार को हमेशा बदलते रहते हैं। इस नाम के जातक एक विचार को छोड़कर दूसरे विचार पर जाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक लगभग हमेशा अपने जीवन में बदलाव करना, परिवर्तन करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन यदि H नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा धैर्यवान होते हैं। मित्रों, इस नाम के लोगों के भीतर दृढ़ता एवं धैर्य बहुत ज़्यादा होता है। इस नाम के जातक यदि अपने मन में किसी भी विचार को लेकर कुछ भी ठान लेते हैं तो इनके विचार को बदलना असंभव होता है।
मित्रों, C नाम के जातक एवं H नाम के जातक यदि इन दोनों के दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।